हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे the span of a set of vectors. तो बेसिकली हमारे पास, हमने प्रीवियस वीडियो में जो पढ़ा था, हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था कोई हमारे पास सेट ऑफ vectors है, सपोज कि x1 x2 dot dot xn, ये हमारे पास कुछ vectors हैं। और चेक किया था हमने कि कोई अलग से वेक्टर दिया हुआ है कि जिसको सपोज कि b vector दिया हुआ है, b vector को इसके लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में लिखा जा सकता है या नहीं लिखा जा सकता, ये हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था। अब स्पेन ऑफ अ vectors ये क्या कहलाता है हमारे पास, let b1 b2 dot dot vp। Suppose ये हमारे पास जैसे यहाँ पे x1 x2 माना था हमने, पर यहाँ पे b1 b2 dot dot vp मान लें इनको, बी vectors, ये कुछ vectors हैं। The set of all vectors that are a linear combination of v1 v2 dot dot vp is called span of v1 v2 dot dot vp and we denote it by s बराबर span v1 v2 dot dot vp। Basically यहाँ पे हमने एक सेट देखा था जिसको हम बोल रहे थे कि x1 v1 plus x2 v2 plus dot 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 x p vp equal to v एक सेट की फॉर्म में लिख रहे थे, जहाँ पे x1 x2 dot dot xp जो है वो स्केलर्स हैं। तो ये तो हमारे पास लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म हो गई। अब ऐसे vectors का सेट, ऐसे vectors का सेट जो कि x1 x2 x1 x2 x की अलग अलग वैल्यू पुट करने पे आते हैं, तो वो सारे जो vectors होते हैं वो कहलाते हैं हमारे पास स्पेन ऑफ एस। बेसिकली अगर हम दूसरी टर्म में बोलें कि स्पेन ऑफ एस में कौन से vectors आएंगे, span of S में ऐसे vectors आएंगे यानी b1 b2 dot dot vp के स्पेन vectors जो सेट में आएंगे वो आएंगे जो कि v1 v2 dot dot vp के लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में लिखे जा सकें। जो लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं वो ही ओनली स्पेन vectors होंगे। तो by definition the span of a set of vectors is a collection of vectors और a set of vectors. If V is linear combination of v1 v2 vp then B is an element of the set. अगर यही जो हमने पढ़ा था कि अगर B जो है वो लीनियर कॉम्बिनेशन है v1 v2 vp का, तो उस कंडीशन में B जो है वो एक एलिमेंट कहलाएगा सेट ऑफ इसका। तो B belongs to span v1 v2 dot dot vp। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमने देखा कि जो B को इस तरह से जो v1 v2 vp की अलग अलग जैसे x1 x2 सभी कांस्टेंट की अलग अलग वैल्यू पे हम अलग अलग वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो उस कंडीशन में तो हम यहाँ से ये कहना चाहेंगे v1 v2 की वैल्यूज के लिए इनफाइनाइट मैनी सेट्स होंगे, क्योंकि x1 x2 की वैल्यू हमारे पास इनफाइनाइट हो सकती है, तो उन वैल्यूज पे ये हमारे पास जो सेट ऑफ स्पेन जो होता है v1 v2 vp जो है एक इनफाइनाइट सेट ऑफ vectors होता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये vectors जो है वो होल Rn है, क्योंकि कुछ ऐसे भी मिल जाएंगे हमारे पास सेट्स जो कि उसके कॉम्बिनेशन की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते हैं। तो बेसिकली अगर यहाँ पे देखें the set span v1 v2 dot dot vp is just a collection of infinite many vector but it has some geometric structure in R square and R cube. We can visualize span v1 v2 dot dot vp in Rn. अगर हम R square की बात करें, in R square the span of a single non zero vectors b, zero vector b बराबर r b जो है belongs to R square is a line through the origin in the direction of v। जो हमारे पास जैसे ये हमारे पास सेट ऑफ स्पेन v जो है वो बेसिकली एक लाइन होती है जो कि स्पेन v की तरफ, जैसे यहाँ पे अगर सेट है हमारे पास सपोज ये 2 और 3 था, तो इस कंडीशन में ये हमारे पास जो लाइन है वो इस तरह की ये लाइन है, इस लाइन को डिनोट करता है कि ये सारे पॉइंट्स यहाँ पे आ जाएं। अब फिर जैसे ये एक एग्जांपल है हमारे पास, is the vector b बराबर ये वेक्टर है हमारे पास 7 4 -3 in the span of vectors v1 बराबर ये है v2 ये है, तो हमें चेक करना है कि ये b जो है ये span of v1 v2 से बिलोंग करता है या नहीं करता है। तो बेसिकली b को linear combination of v1 and v2 की फॉर्म में लिखा जा सकता है या नहीं लिखा जा सकता, ये हमें चेक करना है। तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पे सपोज कि ये हमारे पास v1 x1 v1 plus x2 v2 यानी x1 v2 ये जो है कांस्टेंट है, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा x1 और v1 है हमारे पास 1 -2 -5 1 -2 -5 प्लस और ये v2 जो है वो यहाँ पे x2 और ये है हमारे पास v2 जो है 2 5 6 2 5 6। तो ये हो गया हमारे पास सेट ऑफ लीनियर इक्वेशंस आ गए, वो आ गया हमारे पास x1 plus 2x2 और यहाँ पे आ गया हमारे पास -2x1 plus 5x2 और ये आ गया -5x1 plus 6x2 equal to में क्या आएगा, इक्वल टू में आएगा ये वेक्टर यानी 7 4 एंड -3। तो यहाँ पे अगर हम इन दो इक्वेशंस को सॉल्व कर रहे हैं, तो इन दो इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए सिंपली इसमें 2 का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 2x1 plus और ये हो गया हमारे पास 4x2 equal to 14, और इसमें कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना तो ये आ जाएगा -2x1 plus 5x2 equal to 4। अब यहाँ पे हमने इन दोनों को ऐड कर दिया तो ऐड करने पे आ जाएगा 9x2 equal to 18, यानी कि x2 बराबर आ गया हमारे पास 9। अब x2 बराबर 9 आ गया और तो x2 बराबर 9 आ गया तो यहाँ पे 9 की वैल्यू पुट कर दें हम, x2 बराबर अगर 9 पुट कर दें, सॉरी हाँ x2 बराबर 9 आ गया तो अब 9 यहाँ पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा 2x1 plus 9 9 into 4 यानी 36 इक्वल टू 14। तो ये हो गया 2x1 equal to 36 minus 14 जो होगा वो हो जाएगा हमारे पास 22। तो x1 बराबर आ गया 11। अब चूंकि x1 और x2 की वैल्यू हमने दो इक्वेशन से तो हमने निकाल ली है, अब इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है नहीं कर रहा है ये चेक करना जरूरी है। तो ये चेक करते हैं हम, अगर x1 की वैल्यू हमें पुट करनी है यहाँ पे 11, तो 11 इंटू 5 हो जाएगा -55 क्योंकि माइनस है, और 6 इंटू 9, 6 इंटू 9 ये हो गया 54। अब फ्रेंड्स हमने यहाँ पे एक मिस्टेक कर दी थी, वो मिस्टेक थी हमारे पास जो x2 की वैल्यू थी, यहाँ से x2 की वैल्यू जो आएगी वो 2 आएगी, x2 की वैल्यू 2 आएगी। जब 2 की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ये आ जाएगा 2x1 plus ये हो जाएगा 8 इक्वल टू 14। तो ये गया x1 equal to ये हमारे पास आ गया 3, x1 equal to 3, तो ये आ गया। अब 2 और 3 की वैल्यू अगर यहाँ पुट करें तो ये आ जाएगा हमारे पास बेसिकली इस इक्वेशन में थर्ड इक्वेशन में पुट करनी है, तो x1 की वैल्यू 3 यानी -15 और इसकी वैल्यू हमारे पास x2 की वैल्यू 2, तो प्लस 12 इक्वल टू -3, यानी कि ये इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब x1 और x2 जो है वो x1 v1 plus x2 v2 equal to b की फॉर्म में है। तो यहाँ से x1 की वैल्यू अगर हम यहाँ पे 3 पुट करें और या 2 पुट करें तो हमारे पास b आ जाएगा, यानी कि b को हम लिख सकते हैं लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ v1 और v2 की फॉर्म में। तो यहाँ से हम कह सकते हैं जो b जो है वो बिलोंग कर रहा है स्पेन ऑफ v1 v2 से। तो इस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि कोई भी सेट वो स्पेन ऑफ v1 और v2 में है या नहीं।